चौकीदार।
आपका ये चौकीदार पूरी तरह से चौकन्ना है।
हाँ मैं चुप नहीं रहूँगा, भारती का लाल हूँ, मैं कब तलक नहीं कहूँगा। हाँ मैं भी चौकीदार हूँ। हाँ जी चौकीदार हूँ। अरे हाँ जी चौकीदार हूँ। हाँ मैं भी चौकीदार हूँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं अखाड़ा, मैं हूँ आपके साथ राहुल सौमित्र। 2019 लोकसभा चुनाव से ठीक पहले प्रधानमंत्री Narendra modi ने एक नया नारा लॉन्च किया है। Rafale Deal को आधार बनाते हुए Congress के चौकीदार चोर है नारे का जवाब देते हुए Narendra modi ने मैं भी चौकीदार अभियान की शुरुआत की है। इस नए अभियान का आरंभ करते हुए उन्होंने कहा है और देश की जनता को जोड़ने की कोशिश किया है कि आप भी चौकीदार के साथ खड़े हुए और कहिए मैं भी चौकीदार हूं। साथ ही उन्होंने अपने समर्थकों से अपील भी की है। BJP का यह पहला पलटवार ठीक वैसा ही है जैसा लोकसभा चुनाव 2014 के प्रचारों में नारों की जो जबरदस्त जादूगरी शुरू हुई थी। इस दौरान मणिशंकर अय्यर ने Narendra modi को चाय वाला कहा था, जबकि भारतीय जनता पार्टी से वो प्रधानमंत्री के कैंडिडेट थे। BJP ने फौरन इसे कैच कर लिया और पूरे देश में चाय पर चर्चा शुरू हो गई। उसके बाद क्या हुआ ये आप सब भली भांति जानते हैं। Narendra modi भारी बहुमत के साथ देश के प्रधानमंत्री बने। तो Congress इन पांच सालों में अगर बात की जाए, इसमें आप विपक्ष को भी ऐड कर लीजिए, कोई मुद्दा आपके सामने दिखता है? वैसे मुद्दे तो बहुत सारे रहे जिसकी वजह से आम जनता को परेशानी झेलनी पड़ी, लेकिन विपक्ष उसे मुद्दा बना नहीं सका। ये पहली बार है जब Rahul Gandhi लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं और चौकीदार चोर है ऐसा कह रहे हैं। इस बात को उन्होंने लगभग लोगों को रटवा दिया था। तीन विधानसभा चुनाव में उन्होंने उनको जीत भी मिली थी, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी इकतीस मार्च को मैं भी चौकीदार के तहत एक बड़े अभियान की शुरुआत कर रहे हैं। अब देखिए Congress कैसे पलट जा रही है, मैं आपको दिखाऊंगा। राशिद अलवी क्या कह रहे हैं। Rahul Gandhi कहते हैं चौकीदार चोर हैं, और राशिद अलवी की बात आप ध्यान से सुनिएगा, ये Congress के बड़े नेता हैं।
वो चौकीदार नहीं है, वो भ्रष्टाचार के बादशाह हैं। वो चौकीदार नहीं है, देश को तबाह करने वाले एक इंसान हैं। वो चौकीदार नहीं है, वो लोकतंत्र और संविधान के साथ खिलवाड़ करने वाले एक नागरिक हैं। अपने आप को उन्होंने बताया था कि वो प्रधान सेवक हैं, लेकिन पाँच साल के अंदर जितना खर्चा उन्होंने अपने घूमने पर, अपने ऊपर किया है, इतना इस देश के किसी प्रधानमंत्री ने नहीं किया।
तो बहुत स्वाभाविक है, आपने देखा यहां पर राशिद अल्वी चौकीदार इनकार कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री चौकीदार नहीं है, वो कह रहे हैं। अब Rahul Gandhi अपनी हर रैली में, आज वो जब उत्तराखंड गए वहां भी उन्होंने कहा चौकीदार, आगे आप लोग समझ रहे हैं, लेकिन राशिद अल्वी इससे इत्तेफाक नहीं रख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि चौकीदार नहीं है, चूंकि देश के प्रधानमंत्री ने इसे कैंपेन के तहत ले लिया है। मैं भी चौकीदार 31 मार्च से वो अभियान चला रहे हैं और Twitter के जरिए जो उनका समर्थन कर रहे हैं बाकायदा, भले ही आपके 400 फॉलोअर्स हो या 200 फॉलोअर्स हैं, प्रधानमंत्री उन्हें रिट्वीट भी कर रहे हैं, उन्हें थैंक यू सो मच भी कह रहे हैं। तो सवाल यह है कि इन पांच सालों में विपक्ष बहुत अच्छा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये तो तय आप ही करेंगे, लेकिन तमाम खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता दिलीप जी जुड़े हुए हैं। दिलीप जी आपका स्वागत है। यशवंत सिंह जी हैं, ये Congress के प्रवक्ता हैं। यशवंत जी आपका भी बहुत स्वागत है। कपिल श्रीवास्तव समाजवादी पार्टी से हैं, आपका भी बहुत स्वागत, ये प्रवक्ता हैं। अभिषेक वाजपेयी हैं, आरएलडी के प्रवक्ता हैं, आपका भी बहुत स्वागत। प्रोफेसर मनोज पांडे हैं, ये राजनीतिक विश्लेषक हैं, आपका भी मनोज जी बहुत स्वागत। और वरिष्ठ पत्रकार, कई लोकसभा चुनाव को बाकायदा उन्होंने देखा, जाना, समझा, हेमंत तिवारी भी हमारे साथ जुड़े हैं। हेमंत जी आपका भी बहुत स्वागत अखाड़ा के इस खास स्टूडियो में, खास प्रोग्राम में। दिलीप जी शुरुआत में आपसे ही करना चाहूंगा।
जी।
मणिशंकर अय्यर ने 2014 में चाय वाला कह दिया, आपने तुरंत लपक लिया, पूरे देश में आपने चाय पर चर्चा कर दी। अब Rahul Gandhi लोगों को ये बता रहे थे, चौकीदार कह रहे थे और रिएक्शन ले ही रहे थे, भले ही वो देश के प्रधानमंत्री पर टिप्पणी वो कर रहे थे, आपने तो उसे कैच कर लिया। मैं भी चौकीदार अभियान की शुरुआत कर दी और 31 मार्च को आप लोग क्या करने जा रहे हैं?
देखिए, जब भी आम आदमी की बात होगी, मध्यम वर्ग की बात होगी, निम्न वर्ग की बात होगी, तो आम हिंदुस्तानी उसको अपने से जोड़ते हुए बात को रखता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके दिल दिमाग पे जब सीधे चोट करने का मसला हो, सीधा प्रहार करने का मसला मसला हो, चाय वाला क्या एक आम आदमी जो है देश का प्रधानमंत्री नहीं बन सकता?
हम्म।
एक आम आदमी I S, P C S और सारी चीजों को अपनी अर्हता को पार करते हुए बनता है, योग्यता रहती है उसमें।
हम्म। हम्म।
क्या एक ही परिवार का व्यक्ति, एक ही खानदान का व्यक्ति ही पट्टा लिखा के लाया है कि वही सारी चीजों पे सरोकार करेगा, वही सारी चीजों पे सिंहा उसी सिंहासन पे वो आसीन होगा और आम आदमी की बात नहीं करेगा। जब आम आदमी से जुड़े हुए हर पहलुओं पे हर उस पे चोट की जाएगी तो वो आम आदमी से जुड़ के आम हिंदुस्तानी उसका जवाब देता, चाहे चाय वाले का मसला हो चाहे चौकीदार का मसला हो।
हम्म।
देश के समाज का एक सजग नागरिक जो एक समाज में सजग प्रहरी के रूप में जो देश से जुड़े हुए मसलों पर या समाज से जुड़े हुए मसलों पर सारी चीज़ों पे अगर एक चौकीदारी करता है तो वो देश का चौकीदार है। यानी एक जब हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने अपने को प्रधान जनसेवक करते हुए झाड़ू उठाई तो सारे लोगों ने सफाई पे, स्वच्छता पे ध्यान दिया। सफाई सब लोगों ने, पहले आप क्या देखते थे कि सड़क पे लोग कूड़ा डाल देते थे, नैप कुछ भी डाल देते थे, पॉलिथीन डाल देते थे या कागज का टुकड़ा अब अपने पास रखते हैं, वो अपने में स्व प्रेरणा लेते हुए उसको अपने हिसाब से करते हैं। तो ये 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 चीजें अगर सीधे सीधे तौर पर किस प्रकार से अभी आपने राशिद अलवी जी का दिखाया आपने, अब ये तो इनको बताना चाहिए था कि लंदन में मकान किसका है, नेशनल हेराल्ड मामला क्या है, लगातार जो भ्रष्टाचार के मामले हुए।
नहीं, ये सब तो ठीक है, बहुत अच्छी बात आप कर रहे हैं, लेकिन आपने हाँ। हम्म। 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 नहीं, आप इतिहास में आ गए, आज इतिहास की बात नहीं होगी।
और नहीं नहीं इतिहास की बात नहीं, मैं अभी वर्तमान की बात कर रहा हूं।
हाँ ठीक सर।
अगर लंदन में मकान किसका है इस पे जवाब देना चाहिए।
हम्म।
रॉबर्ट वाड्रा के पास कहां से इतनी संपत्ति आई, जांच करा लीजिए आप, मोदी जी के पास क्या संपत्ति है, मोदी जी का परिवार किस रूप में रहता है।
हम्म।
ये तो एक बड़ा एक उदाहरण है जो सबके सामने है कि तीन बार मुख्यमंत्री रहे, प्रधानमंत्री रहे और ऐसे व्यक्ति के पास क्या संपत्ति है। वो तो जो उपहार में मिली वस्तुओं को भी, उपहार में मिली हुई वस्तुओं को भी नीलाम में करते हुए नमामि गंगे और परियोजनाओं में देते हैं।
ठीक, जांच करा लीजिए, ठीक है, यानी वो आम आदमी है, आम आदमी की तरह बिहेव करते हैं, बिल्कुल ठीक है। यशवंत जी, ये बताइए कि आ, इन पांच सालों में विपक्ष को जो काम करना चाहिए था, बड़ी मजबूती के साथ जनता के साथ खड़े रहना चाहिए था, जनता के दुख दर्द की तरह साथ रहना चाहिए था, उनकी आवाज बनना चाहिए था, क्या आप उस तरह की आवाज बने? रफाल का मुद्दा आपने उठाया, देखिए अब तो उन्होंने कैंपेन चला दिया, मैं भी चौकीदार हूं, जैसे आपने चाय वाला कहा था 2014 में, अब 2019 में वो कह रहे हैं मैं भी चौकीदार हूं, आप ही की बात को उठा लिया उन्होंने।
देखिए, मैं आपकी बातों का जवाब देने के पहले मैं BJP की प्रवक्ता की कुछ बातों का जवाब देना चाह रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
Congress का ये मानना है कि निश्चित तौर पे चाय वाले को भी प्रधानमंत्री बनने का उतना ही हक है जितना एक कोठी में रहने वाले व्यक्ति को है।
हम्म।
चाय वाला चाय वाला प्रधानमंत्री तब बनता है जब लोकतंत्र हमारा जीवंत था, है और रहेगा।
हम्म।
क्या कल किसी चाय वाले को प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए?
हम्म।
अगर जिस लोकतांत्रिक प्रक्रिया से एक चाय वाला प्रधानमंत्री बना है, मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए, नहीं, एक एक बात जो मूल आप पहले मुझे ये नहीं समझ में आता है कि आप लोग बातों को स्टेब्लिश क्यों नहीं होने देते हैं।
तो ये कई सवाल पूछ लेंगे, ये दिलीप जी कई स, दिलीप जी कई सवाल पूछ लेंगे फिर नहीं, फिर कई सवाल पूछ लेंगे और डिबेट में पूरे यही बात हो जाएगी।
मैं ये कह रहा हूं कि जब लोकतंत्र को आप खत्म कर देंगे तो फिर कोई चाय वाला प्रधानमंत्री कैसे बनेगा?
आप वही बात, हाँ। हम्म। हम्म।
यानी कि जिस प्रोसेस से आप प्रधानमंत्री बने उसी प्रोसेस को तोड़ देना चाहते हैं, उसे प्लीज मत तोड़िए जो आप कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात जो आपने कही कि विपक्ष के पास मुद्दा नहीं है, देखिए मैं बताऊं, विपक्ष हो या सरकार हो, मुद्दा वो चीजें बनती हैं जो जनता की पीड़ा होती हैं, जिसे जनता चाहती है कि हमारी चुनी हुई सरकारें जिनका हमें समाधान दें।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन चूंकि रूलिंग पार्टी को न वादे करने का हक होता है, क्योंकि जो वादे वो करके गए होते हैं पिछले चुनाव में, उसे उन्हें पूरा करना होता है।
हम्म।
हम ये कह रहे हैं कि BJP सरकार के पास जो है कोई मुद्दा नहीं था, इसलिए उसने हमारे सैनिकों के शौर्य के साफे को अपने सर पे बांध करके पूरे विपक्ष को और पूरे देश को मुद्दाहीन और पीड़ाहीन बनाने का प्रयास किया है। मैं ये कहना चाहता हूं, कोई बना ही नहीं सकता।
और आप लोग बनते गए, उन्होंने बनाया, आप बनते गए। हाँ।
कौन कहता है? आप भ्रम में होंगे।
हम्म।
जो चीजें, जो बातें, जो आपकी आवाजें जनता की पीड़ा को अभिव्यक्ति नहीं देती, वो कभी मुद्दा नहीं बनेंगी, चाहे हम चैनल पे जितनी बहस कर लें, मुद्दा वही चीजें बनेगी जो पीड़ा को समाधान देती हों।
हम्म। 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 अच्छा, आप, आप जनता के बीच गए, आप लोग सब जनता के बीच उनके दुख दर्द को समझा।
एस जनता के बीच हम लगातार रहे हैं, एस बिल्कुल रहे हैं, बिल्कुल रहे हैं, नोटबंदी बिल्कुल सारी सारी चीजों पे मैं
जब नोटबंदी हुई तब गए आप, लोगों को बताया जीएसटी कैसी है, लोगों को यह समझाया कि जो क्रूड ऑयल की दरें हैं हमारे समय में इतनी थी, लेकिन आज भी पेट्रोल के दाम नहीं हुए, ये सब बताया आपने, उनकी बातों को उठाया, समझा।
सारी चीजें बताई गई हैं, सारी चीजें बताई गई हैं, सारी चीजें कहने तो दीजिए, सारी चीजें बताई गई हैं।
हाँ। हम्म।
इसीलिए इस चुनाव में मुद्दे पे जो आपने पांच साल काम किया है, उस मुद्दे पे चुनाव नहीं लड़ करके आप जो है चुनाव लड़ रहे हैं किस चीज पे?
हाँ, इसीलिए इस चुनाव में हिमालय की यात्रा भी हुई और जनेऊ भी पहना गया और गोत्र भी बताई गई। ठीक है, ये हमने देखा है।
सैनिकों के शौर्य के साफे पे, और
सेना पे सियासत
हम्म, ठीक है,
उसी साफे से
आप कर रहे हैं, सेना
ये
आप
अध्यक्ष को
पहला राउंड है।
किसान,
कपीश जी,
मुर्दा किसने कहा, इसका
मजदूर और
कपी यशवंत
जवाब दे दीजिए।
नौजवान की पीड़ा को ढकना चाहते हैं और आप ढक नहीं सकते।
जी प्लीज, और कप हाँ दिलीप जी, कपीश जी, सर एक मिनट हो गया, मेरे पास समय की बाध्यता है सर।
नहीं प्लीज, आप बोलने नहीं देते, मेरी बात समझ में नहीं आती है। आप लॉजिक को स्टेब्लिश होने दीजिए।
मैं दिलीप जी को एक मिनट दिया, अगर आप एक मिनट में नहीं बोल पाए सर, अगर एक मिनट नहीं बोल पाए तो मैं क्या करूं सर, मेरी कहां गलती है?
नहीं, आप बीच में टोकते हैं और बोलने नहीं देते। आपने आपने बीच
यही यही
मैंने दिलीप जी को भी
में टोका टोकी करके सारे
संकट है इनका लोकसभा
एक मिनट दिया।
समय को
से लेके यहाँ तक।
कपीश जी, कपीश जी अब आप बोलिए, आप जवाब दीजिए, क्या विपक्ष के पास मुद्दों का अभाव है?
वेस्ट किया।
अब 25 दिन का चुनाव बचा हुआ है, 11 अप्रैल को मतदान है, लेकिन मुद्दा दिख रहा है क्या? अभी भी बस मुलाकातों का दौर जारी है, बस जनता के पास मुद्दा नहीं है।
नहीं नहीं राहुल जी, जनता के पास इतना मुद्दा है कि अगर गिनाना शुरू किया जाए तो ये पूरी डिबेट उसी पे चली जाएगी।
आप लोग तो रटा नहीं पाए ना, कम से कम उन्हें समझा नहीं पाए।
नहीं, रटाए, रटने और रटाने की बात नहीं।
हाँ।
देखिए, जिस जो चीज़ें शूल बन के चुभती हो जनता के अंदर, उसको रटाने की आवश्यकता नहीं पड़ती
हम्म।
पता नहीं कैसे देखा जा रहा है।
है, वो खुद में जीवंत होती हैं।
हम्म।
मैं सबसे पहले इस मुद्दे पे आना चाहूँगा कि आखिर प्रधानमंत्री जी को ये क्यों कहना पड़ा कि हम चौकीदार हैं, सभी चौकीदार हैं।
हम्म।
चक्कर ये है कि आ, ये चोर की परिभाषा ही शुरू भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने की थी और भारतीय जनता पार्टी ने की।
हम्म।
कभी कोयला चोर, कभी टोटी चोर, कभी फलाना चोर। तो आज आपको के ऊपर जब चोरी का आरोप लगा तो आपने एक उसे कंपेन बना के लोगों को चोर बनाने की, माने विपक्ष लोगों को चोर। अरे आपने कहा था आप चौकीदार हैं।
हम्म।
अभी सुप्रीम कोर्ट ने कल के डेट में राफेल के मामले में इनसे कहा कि अगर इस तरीके से आप फाइल की सुरक्षा कर रहे हैं तो देश की सुरक्षा कैसे कर पाएंगे?
हम्म। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने इनसे कहा कि जो भी चाहे कैसे भी दस्तावेज लीक हुए हों या चोरी हुए हों, आपके पास तीन महीने था, आपने चोरी की रिपोर्ट क्यों नहीं की, आपने एफआईआर लॉन्च क्यों नहीं किया? तो कहीं ना कहीं तो सुप्रीम कोर्ट भी वही बात कह रहा है।
हम्म।
मैं मुंह से चोर इसलिए नहीं कहना चाहता हूं कि यह शब्द असंसदीय भाषा का प्रयोग है जो भारतीय जनता पार्टी ने किया है पहले, नहीं उनको करना चाहिए था।
हम्म। हम्म। अब बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अभिषेक वाजपेयी सर, हो गया आपका मिनट। अभिषेक वाजपेयी।
राहुल भाई, मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि हमारे BJP के प्रवक्ता को शायद ये नहीं मालूम है कि जनता का दर्द होता क्या है।
अच्छा।
उनको ये पहले बात तो दर्द समझना पड़ेगा, नंबर एक बात।
हम्म हम्म
नंबर दूसरी बात यह है कि चौकीदार को हम चोर क्यों ना कहें, वो चौकीदार है।
हम्म हम्म
सबसे अधिक घोटाले आज की बैंक, अगर हम बैंक से, बैंकिंग सेक्टर को उठा करके देख ले, सबसे अधिक घोटाले अगर हुए किसी ने दिए तो वो भी अटल, आपको बता दूं मैं कि Narendra modi जी के कार्यकाल में दिए गए।
हम्म।
नम, नंबर दूसरी बात, नंबर, नंबर पहले मैं मुझे
साक्ष्य के साथ बोलिएगा,
नहीं बोलने दीजिए ना,
मैं, मैं, मैं बिल्कुल,
साक्ष्य के साथ बोलिएगा,
बोलने, जनता
बिल्कुल, बिल्कुल,
क्योंकि
सुन रही है ना।
मैं,
चोर जैसे शब्दों का
दिलीप
बिल्कुल, मैं मेरी बात खत्म,
इस्तेमाल
श्रीवास्तव जी,
मैं, मैं,
किया है आपने।
दिलीप श्रीवास्तव जी बोलने दीजिए, जनता सुन रही है, खुला मंच है ये अखाड़ा का,
मैं बिल्कुल बता रहा हूं।
खुला मंच है, लेकिन साक्ष्यों
आप मुझे मेरी बात,
खुला मंच है, सुनने दीजिए।
के साथ बोले,
आपकी सबसे बड़ी खराबी यही है कि आप,
अगर ये झूठ बोल रहे हैं
आरोप
आप,
तो जनता
आरोप ना लगाएं।
आप अपनी बातों को आप, आप
जान जाएगी झूठ बोल रहे हैं ये।
नहीं, उन्हें बोलने दीजिए।
दूसरे को बोलना नहीं देना चाहते
हाँ
आप बोलिए ना,
हैं,
बोलने दीजिए, बोलने दीजिए,
आप बोलिए, साक्ष्यों
ठीक है।
बस 10 सेकंड में अपनी बात खत्म कीजिए।
के साथ बोलिए, मैं ये चाहता हूं।
हम्म
उसके बाद मैं सिर्फ ये बोलना चाहूंगा, गंगा का वो चार किलोमीटर का स्थान बता दे जहां पे गंगा साफ हुई है।
हम्म।
चौथी बात, रोज बिल्कुल मैं बिल, मैं बिल्कुल गया हूं,
अच्छा, कुंभ में गए थे आप? कुंभ में गए थे?
एनजीटी की रिपोर्ट है,
Gathbandhan के आपके सबसे बड़े नेता वहां गए, डुबकी लगा के आए, उन्होंने तो कुछ कमेंट नहीं किया।
अच्छे से गया, मैं बिल्कुल बिल्कुल पुख्ता तौर पे, मैं राहुल भाई मैं बिल्कुल पुख्ता तौर पे कह रहा हूं, जैसे ही कुंभ खत्म हुआ वैसे ही कितने नाले खोल दिए गए, आपको पता है क्या इसके बारे में?
कानपुर के अभी एनजीटी के मामले हैं, ये तो खुलेआम मामले हैं।
आपको ये देखना पड़ेगा।
चलिए, हेमंत, हेमंत तिवारी जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और प्रोफेसर मनोज पांडे भी जुड़े हुए हैं।
चौथी बात मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि दो करोड़ नौकरियां देने के लिए कहा गया था, दो करोड़ नौकरियों में से कितनी
बनारस जाके देख
ठीक है सर, एक मिनट दिलीप जी,
नौकरियां मिली हैं,
लीजिए घाट साफ हुए
नो,
कितनी नौकरियां मिली हैं,
कि नहीं हुए, प्रयागराज
कोई वर्सेस की प्लेट नहीं चलेगी सर,
मुझे इस बात का
जाके देख
प्लीज हो
जवाब दे।
लीजिए।
गया, एक मिनट। हेमंत तिवारी जी, चौकीदार चोर है, मैं भी चौकीदार हूं, ये क्या 2014 की पुनरावृत्ति हो रही है? ये कैसा नारा, जरा समझाइए, इसमें लीड लेता हुआ कौन दिख रहा है?
भाई जो डिफेंडिंग चैंपियन है वो तो ज़रूर चाहेगा कि <laughs> उसको लीड मिले और वही चीज़ रिपीट हो जो 2014 में हुई।
हम्म हम्म हम्म
मुझे लगता है कि अगर बड़े फलक पे देखें तो शायद ऐसा अवसर अपोजिशन प्रदान भी कर रहा है।
हम्म
मुझे लगता है कि इस देश का जो पढ़ा लिखा आदमी है, औसत आमदनी वाला आदमी है, इंटेलेक्चुअल क्लास है, वो कतई स्वीकार नहीं करेगा कि देश के प्राइम मिनिस्टर को सीधे सीधे अपोजिशन का सबसे बड़ा नेता चोर कहे।
हम्म। हम्म।
चोर जैसे शब्द बहुत एक तरीके से जब तक भारतीय कानून की दृष्टि से स्थापित न हो जाएं, चोर जैसे शब्द गाली जैसे माने जाते हैं आम व्यवहार में।
हम्म। बिल्कुल।
और Congress अक्सर आपने देखा, आपने खुद कहा चाहे गुजरात के असेंबली इलेक्शन हो, चाहे 2014 के इलेक्शन हो, Congress खास तौर से उसके कुछ नेता ऐसा अवसर दे देते हैं जिसको अपोजिशन बुनाता है।
हम्म। हम्म।
तो मौके की तलाश सियासत में हमेशा होती है, इसीलिए बहुत सोच समझ करके बोलना चाहिए। जनमानस पर किस बात का कितना प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, इसका आकलन होना चाहिए। मुझे लगता है कि इस मामले में थोड़ा सा अपोजिशन कमजोर साबित हो रहा है। नंबर एक बात। नंबर दो चीज देखिए, BJP की शुरुआत से ही ये स्ट्रेटजी रही है कि पर्सनालिटी क्लैश हो।
हम्म आ रहा हूं एक बरस। हम्म
देखिए, देश का सबसे बड़ा चुनाव है, आम चुनाव है, निश्चित रूप से कोई पूछेगा पांच साल Narendra modi थे तो अगले पांच साल कौन होगा अगर लोग क्लेम कर रहे हैं अपोजिशन के लोग।
हम्म हम्म हम्म
एक सामान्य सी, एक कॉमन वोटर जो वोट देने जाता है उसके दिमाग में होता है कि मोदी जो है कौन आएगा, चलिए मोदी हटा देते कौन आएगा।
हम्म
तो इधर कौन आता है, Rahul Gandhi सबसे चपल हैं, सबसे बड़ी पार्टी के नेता हैं, लेकिन और भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेटजी है वो पर्सनालिटी क्लैश चाहती है। टॉप लीडरशिप जो एस्पिरेंट है उस बड़ी पद के लिए वहां पर्सनालिटी क्लैश हो, तो पर्सनालिटी क्लैश उसमें कोई शक नहीं। आप राय शुमारी कर लीजिए तो Narendra modi और Rahul Gandhi में बहुत बुनियादी फर्क आएगा। तो भारतीय जनता पार्टी की जो स्ट्रेटजी थी, सारी चीजें उसके हिसाब से चल रही हैं और अपोजिशन उनको लगातार वक्त दे रहा है। पार्टी के प्रवक्ता तो जरूर डिफेंड करेंगे, ये है वो है।
हम्म
टेलीविजन चैनल पे या चुनाव की रैली में किसी को चोर कह देने से आप उसको चोर स्टैब्लिश नहीं कर सकते हैं।
हम्म बिल्कुल।
ये वाली बात नहीं है कि किसी को सौ बार बेईमान कहिए तो उसके ऊपर आशंका हो जाती है।
हम्म
आशंका हो सकती है लेकिन आप उसको स्थापित नहीं कर सकते हैं।
ठीक है हेमंत
और राजनीति में
सर मैं आपकी बात सर मैं
जी आपने एक अहम पॉइंट दिया है।
सार्वजनिक रूप से
आपकी बात को काटना
हेमंत जी
अगर
चाहूंगा। मैं आपको ये बता दूं सर मैं आपको ये बता दूं कि हम हम प्रधानमंत्री कैंडिडेट को चोर बोल रहे हैं,
नहीं, अभिषेक अभिषेक ji please no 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 बीच में इंटरप्ट मत कीजिए। नहीं नहीं, कैंडिडेट कौन है? कैंडिडेट
आप चोर की
ठीक है।
देश के प्रधान, एक मिनट प्लीज, प्रोफेसर मनोज
परिभाषा बता दीजिए और लोक दल का क्या
आप
पांडे
इतिहास अभी मैं सुनाने
बिल्कुल बिल्कुल
जी, एक मिनट sir, Abhishek
लगूंगा तो
आप आप
ji, Abhishek
भाग खड़े होंगे यहाँ से।
बिल्कुल कहीं भाग नहीं खड़े होंगे।
Abhishek Abhishek please please ना। प्रोफेसर मनोज पांडे जी देखिए, अभी चुनाव का वक्त है, मैं बार बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, 25 दिन का वक्त बचा हुआ है। जो इन पांच सालों में ऐसा नहीं कि पूरी जनता बहुत खुशहाल रही होगी, निश्चित तौर पर कुछ प्रॉब्लम्स उसके सामने आई होंगी, उन्होंने फेस किया होगा। बहुत बड़ा देश है हमारा, 90 करोड़ मतदाता हैं। क्या विपक्ष सही उन मुद्दों को उठाने में कामयाब रहा है? चूंकि 25 दिन इलेक्शन बचा है, मैं इसलिए कह रहा हूं, वो मुद्दे क्या जनता के पास आ गए हैं? यशवंत जी कह रहे हैं कि ठीक है मीडिया में चर्चा ना हो, लेकिन आप प्रोफेसर हैं, हेमंत तिवारी जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, बहुत दिन से चीजों को देख और जान और समझ रहे हैं, क्या आप ग्राउंड पर वो पा रहे हैं?
देखिए, चुनाव के समय आप जैसा बता रहे हैं पच्चीस दिन है, हम भी मानते हैं पच्चीस दिन है, लेकिन असली चीज़ है विपक्ष 2014 में सरकार बनी, पाँच साल तक विपक्ष रहा।
हम्म हम्म
और विपक्ष की एक सकारात्मक भूमिका होती है।
हम्म
हमारा अधिकतम मतदाता गांवों में बसता है और छोटे-छोटे कस्बों में बसता है, छोटी जगहों पर बसता है, महानगरों में भी है, लेकिन जो अधिसंख्य मतदाता है वो गांवों में है। अब रही बात बात पहुंचने की, तो मुझे लगता है कि विपक्ष इन पाँच सालों में अगर आप उस तरीके से देखें, एक छोटी सी बात बताएं, बफोर्स की बात आई थी और बीपी सिंह साहब पूरे देश में रैलियों के माध्यम से और दूसरे माध्यम से उन्होंने पूरे देश में राजीव जी को, बफोर्स में क्या है क्या नहीं है वो अलग प्रश्न है, लेकिन उन्होंने राजीव गांधी को कटघरे में खड़ा करने का काम किया था और Congress की सरकार, तो हम माहौल बन गया और Congress की सरकार चली गई।
हम्म हम्म। माहौल बना दिया था। हम्म हम्म
दूसरा अगर आप देखें तो Congress की सरकार थी, मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, अन्ना हजारे साहब ने आंदोलन किया और लोकपाल की बात वो करते हुए आंदोलन करते रहे और Congress की सरकार जो न जाते हुए दिख रही थी वो चली गई।
हम्म।
लेकिन 2014 से 2019 आ गया है, देश में इतना बड़ा कोई आंदोलन विपक्ष अभी तक, चाहे वो सारा विपक्ष, केवल एक Congress ही नहीं, सारे विपक्ष की अगर बात देखें तो, तो हाँ सबको सबको तो कुछ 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 जगहों पर तो जरूर एंटी इनकम्बेंसी से सरकारें बदली, लेकिन आंदोलन के रूप में जनमानस को प्रभावित करता हुआ कोई ऐसा आंदोलन विपक्ष का नहीं दिखा जो बिल्कुल जो जनता तक बात पहुंचा पाए।
नहीं, आरएलडी को भी कहिए और समाजवादी पार्टी कपीश जी भी यहाँ बैठे हुए हैं। हाँ सब एक तो हैं। हम्म बिल्कुल प्रभावित नहीं किया विपक्ष ने आंदोलन के रूप में। मैं दिलीप जी आप ही से जानना चाहता हूं, ठीक है, अगर विपक्ष जनता को प्रभावित नहीं कर पाया तो 2019 से 2024 में आपका विजन क्या है, ये आप बता क्यों नहीं रहे हैं? देश के प्रधानमंत्री ने डंके की चोट पे कहा था ना कि हम पांच साल जब पूरे करेंगे तो अपना रिपोर्ट कार्ड रखेंगे, भारत की मन के बात के तहत मैनिफेस्टो बनेगा। मतलब कंफ्यूज क्यों कर रहे हैं सब कुछ? जब एक महीने बच जाए, जब एक महीने से भी कम का समय हो तो आप जनता को मैनिफेस्टो रखेंगे अपना।
नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं है।
ठीक है, Congress ने भी नहीं जारी किया, कपीश जी ने भी बताया नहीं बताया कि इनका मैनिफेस्टो क्या होगा, लेकिन कम से कम एक महीना का तो वक्त देंगे ना आप। आप बड़े बड़े दल हैं सबसे, प्रत्याशी भी नहीं है आपके।
नहीं, मैनिफेस्टो अलग चीज है, रिपोर्ट कार्ड अलग चीज है।
एक मिनट सर बोले, हाँ रिपोर्ट बताइए दिलीप जी, ऐसा क्यों नहीं हो रहा है?
ये शासन में थे, ये रिपोर्ट कार्ड दें।
नहीं, हम तो रिपोर्ट कार्ड सब दिन का पेश कर रहे हैं, एक दिन का, एक
पंद्रह लाख आपने दे दिए,
किए किए गए सारे वादों को आप
साल का, छह महीने का, तीन दिन का,
पंद्रह लाख आपने दे दिए,
बता दीजिए, किए गए
हर दिन
बुलेट
वादों को आप
नहीं, पंद्रह लाख तो
ट्रेन चल गई,
का, चौबीस
जुमला
एक साल पूरा कर
घंटे का,
बोल दिया ना
दिया नहीं बता दीजिए।
हर
गंगा कितनी
आप
सेकंड का,
साफ हो गई, इस सौ
आपने
कपीश जी,
स्मार्ट
कितने
जब
सिटी में
हर मुद्दे पे आप
उनके राष्ट्रीय
वादों को पूरा कर दिया
कितने स्मार्ट
बहस करिए,
अध्यक्ष ने कह
सिटी
आप मुझे ये भी भाई
दिया,
आपने बसा दिए।
हर
देखिए फिर
ये बता दीजिए सिर्फ आप।
मुद्दे पे आप बहस करिए।
बोलने दीजिए प्लीज।
लेकिन दिक्कत क्या है, समाजवादी पार्टी के साथ उनकी हल्ला बोल संस्कृति उसके साथ
हाँ
नहीं, मैं पूछ तो रहा हूं, आप ही के संकल्प पत्र को पूछ रहा हूं
समाहित हो जाती है कि वो बीच में ही बोलना शुरू कर देते हैं।
हम्म
दिलीप जी, आप ही के संकल्प पत्र को पूछ रहा हूं।
ये बात, ये बताना चाहिए कि हिंदुस्तान की जनता जानना चाहती है कि आय से अधिक संपत्ति का मामला किन किन
नहीं तो क्या दिलीप जी ये मानते हैं कि 2019 का चुनाव, 2019 का चुनाव
मैं
लोगों के ऊपर है।
इसी पे लड़ा जाए?
मैं दस
देख
ये भी बताना
क्वेश्चन, मैं दस पॉइंट केवल
कपीश जी एक मिनट,
चाहिए कि सुश्री मायावती जी के खिलाफ है कि नहीं, श्री मुलायम सिंह यादव के खिलाफ है कि नहीं है, सोनिया जी के
उकेरना चाहता हूं, मैं दस पॉइंट केवल उकेरना चाहता हूं।
आप आप मुद्दे से भटकिए
बजो
इन्हीं
नहीं,
संपत्ति की बात
के
हमें
जो चोर की
संकल्प पत्र के
अभिषेक जी एक मिनट,
बात हो रही है वो उसमें
उठाऊंगा।
एक मिनट अभिषेक जी,
भी बात हो रही है।
आप मुझे वो चीज बता दीजिए ना,
ये अपने संकल्प पत्र से क्यों भाग
हम एक एक दिन का, और जब
आप सिर्फ वो चीजें बोलिए।
जाते हैं?
हम युवाओं के मन की बात कर रहे हैं, आम जन के युवाओं, आम जन
मायावती जी और अखिलेश जी पे क्यों चले जाते हैं?
आप कहीं भी ये नहीं
इन्हें अपने
की बात हो रही है।
बता पा रहे हैं।
सरकार पे भरोसा
मैंने घोषणा हम
एक
क्यों नहीं है?
लाते हैं।
मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक
इन्हें अपने
आपने
एक मिनट।
सरकार के काम पर भरोसा क्यों नहीं है?
आपने विधानसभा चुनाव में देखा होगा, हमने लोक
दिलीप जी,
अबे
और अगर
दिलीप जी एक मिनट।
कल्याण कार्यक्रम पत्र लाए।
इन्हें काम पे भरोसा होता तो इनको यह नहीं कहना पड़ता कि हम भी चौकीदार हैं।
इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र तैयार हो रहा है।
हम्म
सबसे बातचीत के ज़रिए, संवाद
अपनी अपनी बात कहिए।
जहां तक हमारे हेमंत जी का सवाल है, वो इतने वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनसे
के ज़रिए हम आम जन के, आम जन से वार्ता करने के बाद वो
आप मुझे
हमें लगता कहीं चूक हो गई कहने में कि
घोषणा पत्र सबके सामने लाते हैं।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी ने
ये कोई परिवार
एक मिनट
पहले
की पार्टी
अभिषेक,
मनमोहन
नहीं है,
अभिषेक एक मिनट,
सिंह जी को संसद
ये कोई परिवार
एक एक करके,
के अंदर खड़े
की पार्टी नहीं है
एक एक करके,
होकर के कोयला चोर कहा था।
कि जो राहुल जी बोलेंगे, जो
संसद के
एक
सोनिया जी
अंदर भारतीय
एक करके,
बोलेंगे वो होगा।
जनता पार्टी ने मनमोहन सिंह जैसे लोग को,
ये आम, ये कार्यकर्ताओं की
जी
जिनको
पार्टी है,
अभी आपका
ऑनेस्टी का अवार्ड मिला है,
ये आम आदमी की पार्टी है,
एक मिनट,
उन्हें कोयला चोर कहने का काम किया था।
ये भारतीय जनता पार्टी है।
साइलेंस साइलेंस प्लीज प्लीज। देखिए हेमंत जी ने यह कहा ना, आप उनकी बातों को तोड़ मरोड़ कर मत पेश कीजिए। मैंने भी उनकी बात सुनी।
नहीं, हमने ये कहा वो बहुत वरिष्ठ हैं, वो शायद स्मरण से निकल गई है बात उनके।
नहीं नहीं, उन्होंने उन्होंने कहा कि इन पांच सालों में विपक्ष मजबूती के साथ कोई मुद्दा उभार
विपक्ष के पास है क्या?
राहुल भाई, अभी
नहीं पाया, ये बोला ना
मैं
मैं अभी मैं ये
आपने,
तो पूछना चाहता
पूछना
वो बोला उन्होंने,
हूं, आपको
चाहता हूँ, मुझे बताइए,
उसका जवाब दीजिए, ऐसा क्यों हुआ?
आलीशान बंगला अलॉट हुआ था, टोटी कहाँ चली गई?
एक अभिषेक जी बीच में क्यों बोल रहे हैं आप?
आपने स्वयं कहा टोटी चोर की बात मैंने नहीं कही, लेकिन
आपको मैंने समय दिया ना, आपको समय दिया ना मैंने, अभिषेक जी
समय मिला का सारा समय तो
आपने वही उन चीजों
बोलने दीजिए।
उन्होंने ही ले लिया।
पे आपको बताना चाहिए।
कपीश बोलिए आप, कपीश जी बोलिए।
खनन घोटाला का मामला हो चाहे स्मारक घोटाला का मामला हो, आपको स्पष्ट
एक मिनट हो गया, हो गया।
अभी हम
हाँ कपीश
दृष्टिकोण बताना चाहिए।
भी गिना देते हैं,
जी बोलिए।
चोर कौन है ये बताना
आपके घोटाले गिनाने यहां नहीं बैठे।
नहीं नहीं एक मिनट, एक
चाहिए।
यहां सिर्फ
कपीश जी बोलिए आप।
आय से अधिक संपत्ति का मामला किस पर
टॉपिक एक है और
हाँ
है, चोर कौन है, ये ये
टॉपिक से इतर बात नहीं होनी चाहिए कि
नहीं, टॉपिक से
तय हो जाएगा।
चौकीदार
ये
एक
चौकीदार है या
और
मिनट सर।
चौकीदार चोर है,
चौकीदार सजग है, राष्ट्रभक्त है,
हम्म
दो में से एक बात होनी चाहिए कि
देशभक्त है और ईमानदारी के साथ देश की
चलिए, दो में
चौकीदार अगर चोर
सेवा में
से एक बात तो होनी
नहीं है
लगा हुआ है
चाहिए।
तो रफाल
और
दो, एक minute sir,
जैसे
चौकीदार प्रधान
please
मुद्दे पे उन्हें,
जनसेवक के रूप में काम कर रहा है और हिंदुस्तान का हर आदमी
please please please, दोनों लोग अब नहीं नहीं, ये पार्लियामेंट
वो मेरा समय ले
एक सजग नागरिक
नहीं है ना विधानसभा है।
रहे हैं, वो यहां भी ऑटोक्रेसी चला
के रूप में चौकीदार है
चलिए वक्त एक छोटे
रहे हैं।
और पूरी मुस्तैदी के साथ देश की सेवा में लगा हुआ है।
से ब्रेक का है, ब्रेक के बाद भी ये बहस जारी है, चूंकि जनता को तय करना है ना।
और आप लोगों को
दिलीप जी साइलेंस, दिलीप जी
चौकीदार चोर है या नहीं है, ये
आप लोगों को कष्ट
एक मिनट सर प्लीज, ब्रेक का वक्त है यहां पर, ब्रेक।
चौकीदार की कर्तव्य बताएंगे कि चौकीदार।
आपका ये चौकीदार पूरी तरह से चौकन्ना है।
हाँ मैं चुप नहीं रहूं, माँ भारती का लाल हूँ, मैं कब तलक नहीं कहूंगा। हाँ मैं भी चौकीदार हूँ, हाँ जी चौकीदार हूँ, अरे हाँ जी चौकीदार हूँ, हाँ मैं भी चौकीदार हूँ।
तो चौकीदार भारतीय जनता पार्टी का हथियार कैसे बन गया और क्या यही नारा देश में होना चाहिए? क्या बेरोजगारों की बात नहीं सुननी चाहिए? जो बेरोजगारी है सबसे, अगर देखें तो सबसे ऊपर पर है। क्या महंगाई की बात नहीं होनी चाहिए? क्या हमारी आर्थिक व्यवस्था की बात नहीं होनी चाहिए? जो तमाम समस्याएं हैं उनकी बात नहीं होनी चाहिए? क्या इसी बात पर हम रहेंगे, यही बात करेंगे? हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़े हुए हैं, लेकिन उसके पहले एक दिल्ली से बड़ी खबर हमारे बीच आ गई है। प्रधानमंत्री मोदी BJP मुख्यालय पहुंचे हुए हैं, सिक्स ए दीनदयाल उपाध्याय मार्ग पहुंचे हुए हैं। केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक शुरू हो चुकी है। BJP मुख्यालय पर तमाम नेता मौजूद हैं, यानी इलेक्शन कमेटी के सभी नेता वहां पर प्रधानमंत्री Narendra modi के साथ मौजूद हैं। और उम्मीद है कि आज भारतीय जनता पार्टी की पहली लिस्ट हो सकता है कि रात आठ बजे आ जाए। लेकिन उत्तर प्रदेश वालों के लिए खबर यह है कि आपके बड़े बड़े नेताओं को कल एक बजे बुलाया गया है, तो आप थोड़ा सा और इंतजार करिए। बड़ी सीटों पर हो सकता है कि ऐलान हो जाए, लेकिन अभी बहुत हद तक ऐलान नहीं होने वाला है। हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़े हुए हैं। Congress की तरफ से यशवंत जी, BJP की तरफ से दिलीप जी, कपीश जी समाजवादी पार्टी की तरफ से, अभिषेक जी आरएलडी और प्रोफेसर मनोज पांडे के साथ हेमंत तिवारी, ये वरिष्ठ पत्रकार। आप सभी का एक बार ब्रेक के बाद फिर से स्वागत है। मैं आप ही से जानना चाहूंगा यशवंत जी कि Rahul Gandhi पूरे देश में घूम घूम कर यह कह रहे हैं कि चौकीदार चोर है, लेकिन आपके वरिष्ठ नेता राशिद अलवी कह रहे हैं भारत समाचार को इंटरव्यू में कि Narendra modi चौकीदार नहीं है। आपके यहां इतना मतभेद क्यों है? राशिद अलवी बड़े नेता हैं, वो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात क्यों नहीं सुन रहे हैं? ये मतभेद क्यों है आपके यहां? पहले आप तय कर लीजिए कि मुद्दे क्या हैं आपके, ये बताइए ना कि क्या चीजें हैं।
मैं बता दूं, मुझे बोल मुझे बोलने दीजिए।
हाँ बोलिए।
किसी तरीके का कोई मतभेद नहीं है। मैं आपको बता दूं कि मोदी जी निर्वाचित प्रधानमंत्री हैं, लेकिन उन्होंने चौकीदार का एक रूपक, एक प्रतीक ग्रहण किया है।
हम्म हम्म हम्म
हम ये कहते हैं, जो आपने चोर पे आपत्ति की है, अगर वो अपने को कहते कि मैं प्रधानमंत्री हूं, तो हम कहते इस मामले में, राफेल के मामले में, कि प्रधानमंत्री जी जिम्मेदार नहीं हैं या गैर जिम्मेदार हैं। लेकिन जब आप
राफेल की बात आप कर रहे हैं, उसमें कोई घोटाला हुआ हो तो बताइए। पहली चीज नेशनल हेराल्ड पे आपको बताना चाहिए लंदन में मकान
आप बोलने देंगे, आप बोलने
नहीं, अब तो सुप्रीम
किसका है उसके बारे में
देंगे कि नहीं
कोर्ट मान रही है कि
बताना चाहिए।
बोलने देंगे?
और जब इस तरह की बहस होगी तो आपको बताना चाहिए कि आम हिंदुस्तानी जानना चाहता है, आम हिंदुस्तानी जानना चाहता है कि नेशनल हेराल्ड में जो घोटाला हुआ वो पैसा कहाँ गया, रॉबर्ट वाड्रा के पास ये संपत्ति कहां से आई, देश
घोटाला हुआ है। अब तो सुप्रीम कोर्ट मान रही है कि घोटाला हुआ है। आ, कल आपको बहुत तल्ख, बहुत तल्ख टिप्पणी दी है सुप्रीम कोर्ट ने। उन्होंने कहा आप अपनी जब आप अपनी फाइलें नहीं बचा पा रहे हैं तो आपकी देश की कैसे बचाइएगा।
आप ये बता
को लूटने का काम
सुप्रीम कोर्ट ने तो बहुत बड़ा
दीजिए, आप ये बता दीजिए सुप्रीम
किया है गांधी
सवाल आपके ऊपर दिलीप जी
कोर्ट में
परिवार ने, लूटने का काम किया, गांधी जी का तमगा लगा के देश को लगातार लूटने का काम कर रहा है।
खड़ा किया है। आप जेपीसी की, आप जेपीसी की मांग से क्यों भाग रहे हैं? अगर चौकीदार
एक मिनट, एक
और बताना
शाह है तो आप
minute,
चाहिए,
जेपीसी की कमेंट से
Kapish ji please,
आपको बताना चाहिए
क्यों भाग
Kapish ji please,
लंदन में
रहे हैं?
Kapish
मकान किसका है,
आपको बताना
ji please, Dilip ji please,
आपको बताना चाहिए भारत के
पड़ेगा कि चौकीदार शाह है तो आप
एक minute,
संविधान से छेड़छाड़ किसने की है, छेड़छाड़ किसने की है ये बताना
जेपीसी से क्यों भाग रहे हैं? आपको यह
प्रोफेसर मन, नहीं
चाहिए।
बताना पड़ेगा कि आप
नहीं please,
शाहबानो से
जेपीसी
professor Manoj Pandey,
लेके
से क्यों भाग रहे
sir
Saira बानो तक का
हैं।
please,
मामला
अगर आप राफेल में
sir please,
क्या हुआ,
बहुत साफ हृदय से हैं
please, please,
लोकतांत्रिक अधिकार
तो आप बताइए कि राफेल में से
please, मुझे मुझे
आपातकाल देश में किसने लगाया?
चौकीदार क्यों भाग रहे हैं?
please sir, professor Manoj Pandey, यही हल्ला, यही हंगामा 2019 के इलेक्शन में देखने को मिलेगा।
नहीं, इसके साथ ही इनको बताना चाहिए।
Dilip ji please, Dilip ji please, sir please, नहीं मुझे मुद्दे चाहिए, मुद्दे क्या हैं?
नहीं राहुल जी, मैं ये पूछना चाहता हूं, इन्होंने संविधान की बात करी
यही
राहुल भाई,
तो देश के
मुझे
हंगामा मिलेगा,
संविधान की
राहुल भाई
बोलने देंगे?
धज्जियां उड़ाने का
यही हंगामा मिलेगा।
मुद्दा बिल्कुल है,
नहीं
काम Congress ने किया।
स्पष्ट मुद्दा है।
एक मिनट अभिषेक जी, प्रोफेसर मनोज पांडे जी यही हंगामा मिलेगा, हेमंत तिवारी जी यही हंगामा मिलेगा।
इन्होंने अभी जा करके कोई इस बात की जवाब दे, इस बात का या BJP के प्रवक्ता हमें जवाब दे देंगे क्या?
आप दोनों लोगों से बारी बारी से मेरा सवाल है, पहले मनोज पांडे आप बताइए
मुझे
सर्वोच्च न्यायालय
सर प्लीज,
अवसर देंगे?
जब
कैग की
आप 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 वरिष्ठ
जब हमारे
रिपोर्ट किसी को तो मानोगे आप?
पत्रकारों के तो बोलने दीजिए सर.
जब भी जा करके वेणुगोपाल
नहीं, मुझे अवसर
अभिषेक,
सर्वोच्च न्यायालय कैग की
देंगे आप?
ने कहा सुप्रीम
अभिषेक, अभिषेक,
रिपोर्ट सब मानोगे?
कोर्ट में कि फाइलें चोरी हो गई हैं,
अभिषेक, अभिषेक,
और
क्यों बेरोजगारी के मुद्दे
अभिषेक,
सेना पे
पर यह जवाब नहीं देते हैं?
अभिषेक, अभिषेक,
सियासत करने का काम आप करते
क्यों नहीं चार,
अभिषेक,
हैं,
चार जगह ऐसी बता दे।
अभिषेक, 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 साइलेंस, एक minute sir please, please, Dilip ji, Dilip ji please, नहीं नहीं ये सब नहीं
सेना अध्यक्ष को गुंडा कहने का काम आप करते हैं, जो लोग शहीद हुए उनकी जातियां बताने का काम आप करते हैं, पाकिस्तान के
इसी
चलेगा।
सोशल
दिलीप जी,
ओ
का
इसी वजह से
आप आज के
काम आप
साइलेंस,
इसी वजह से हमारे स, हमारे शहीद की
एजेंडे पे रहिए,
दिलीप जी, आप
माता जी जा करके
आज के
प्रधानमंत्री
एक
एजेंडे पे बात
जैसा
मिनट,
करिए,
एजेंडा मत बदलिए।
अपने इलाज के लिए घूमती रही। आपने एक
सबको पता
एजेंडा कोई नहीं बदल
एजेंडे
है
रहा है,
पे
कि आप
बार भी नहीं पूछा।
बोलिए।
शोर हैं,
के लिए आपके पास
क्यों नहीं लिया आपने
आप शोर के
है नहीं,
एक बार भी?
अतिरिक्त कुछ नहीं
आप बदल जा रहे हैं।
आपने नहीं था,
है।
बोलिए आप लोग, बोलिए,
आपको पूछना चाहिए था कि क्या हुआ।
लाठी दीजिए इनके हाथों में लाठियां।
ये तो क्लियर दिख रहा है। बोलिए हेमंत जी, आप हेमंत जी बोलिए।
मैं क्यों नहीं बोलूं, मुझे जरा बता दीजिए।
नहीं, मनोज जी साहब ने सवाल किया था, मनोज
नहीं, एक मिनट, आप एक मिनट, एक मिनट हेमंत जी आप रुक जाइए।
आप ही बोलिए भाई साहब।
आप इसलिए ना बोले, देखिए एक मिनट हेमंत जी, आप इसलिए ना बोले, एक मिनट, एक मिनट यशवंत जी, यहां आप आक्रोशित मत होइए।
मैं क्यों नहीं बोलूं ये बताइए मुझे।
मैंने आपको पूरा समय दिया, लेकिन मैंने पूरा समय दिया, अगर आप बोल नहीं पा रहे हैं तो ये आपकी नाकामी है सर।
आपने माहौल नहीं बनाया संवाद का, आपने शोर होने दी,
मैंने पूरा समय दिया यशवंत जी आपको, ये पूरा
आप माहौल नहीं बना पा रही है, आपकी नाकामी है।
यही
बोलना
देश देख रहा
Congress का है,
आप हमारा सुनना नहीं
है, ये
यही
चाहते,
पूरा देश देख रहा है कि
Congress का चरित्र है।
ये आपकी
पूरा हिंदुस्तान
आप लोग सिर्फ
नाकामी है कि
देख रहा है, Rahul
हंगामा
आप एक
गांधी
चाहते हैं,
संवाद
से लेकर के
हंगामा
करा ही नहीं पा रहे हैं,
प्रवक्ता, इनके नेता
और हल्ला चाह रहे हैं, लेकिन
आप BJP के प्रवक्ता को रोक
इसी तरह
देश की जनता को
नहीं पा
इसी तरह
जवाब नहीं बताना चाह
रहे हैं,
सवाल बनाते हैं।
रहे हैं।
भाई BJP
ना इनके पास कोई
फिलहाल बहुत शुक्रिया आप लोग हमारे मेहमान
आप
तथ्य है,
में आए, हमारे
BJP के
ना ही कोई बोलने
कार्यक्रम
प्रवक्ता को रोक नहीं
का तरीका है।
में आए, आप
पा रहे हैं।
बड़ी चीज यही है कि वो किसी को बोलने नहीं देना चाहते हैं।
सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। आप जनता को तय करने दीजिए सब कुछ कि चौकीदार चोर है या मैं भी चौकीदार हूं, ये जनता बताएगी।
आपका ये चौकीदार पूरी तरह से चौकन्ना है।
हाँ मैं चुप नहीं रहूं, माँ भारती का लाल हूँ, मैं कब तलक नहीं कहूंगा। हाँ मैं भी चौकीदार हूँ, हाँ जी चौकीदार हूँ, अरे हाँ जी चौकीदार हूँ, हाँ मैं भी चौकीदार हूँ।